हेलो एवरीवन, राधे राधे जी, कैसे हैं सब? I hope सब अच्छे ही होंगे। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ कढ़ी पकोड़ा की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान तरीके से हम बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है आज की पकोड़ा कढ़ी। आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाकर खाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप चाहे तो चपाती के साथ ले सकते हैं या फिर राइस के साथ भी ले सकते हैं। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। पहले लेंगे हम पकोड़ा बनाने के लिए 1 कप बेसन, उसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी। पहले हम बेसन को घोलेंगे, एक विस्कर से अच्छे से स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे, यानी ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालेंगे। हमने आधा कप ही पानी लिया है और उसमें से थोड़ा-थोड़ा कर कर डालेंगे। अच्छे से मिक्स करते जाएंगे विस्कर से। देखेंगे अच्छे से गाढ़ा गाढ़ा मिक्स करना है। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है, एकदम गाढ़ा सा बैटर तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे Onion, जो कि मैंने 1 cup Onion लिया है कटा हुआ, वो डाल देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे धनिया, जिसे कि मैंने काट लिया है, 4 चम्मच धनिया लेंगे। फिर उसमें डालेंगे हम नमक, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ले सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे जीरा 1 छोटा चम्मच। फिर इसमें हम डालेंगे साबुत धनिया, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है पकौड़ों में, इसमें हम ये डाल रहे हैं। फिर डालेंगे हम Anardana, इसका भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फिर इसमें हम डालेंगे 1 छोटा चम्मच Red Chilli Powder. फिर डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। फिर इसमें हम डालेंगे Baking Soda, थोड़ा सा डालेंगे Baking Soda, इससे बहुत ही फूले फूले पकौड़े बनेंगे। ये ऑप्शनली है, आप डालना चाहे तो डाल भी सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। ये अच्छे से हमने बैटर कर दिया मिक्स, हाथों से मिक्स किया है। हाथों से बहुत ही अच्छा मिक्स होता है, जैसे हाथों से मिक्स होता है वैसे विस्कर से भी नहीं होता है। इसलिए अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे ऑयल, कोई भी Cooking oil डाल सकते हैं आप। इसे हम गर्म होने के लिए रख देंगे। गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे हम पकोड़े। मैं हाथों से ही डाल रही हूँ, छोटे-छोटे पकोड़े डालते जाएंगे। आप चाहे तो स्पून से भी डाल सकते हैं, पर मुझे तो हाथ से ही अच्छे लगते हैं डालने, एकदम गोल गोल से बन जाती हैं। अब ये देखिए फूले फूले पकोड़े बनकर आज के तैयार होंगे। फिर इसे अच्छे से अल्ट इसको पलटते रहना है, क्योंकि अच्छे से इस चारों ओर से पक जाए, ये नहीं कि नीचे नीचे से पक जाए। देखिए अच्छे से चलाते जाएंगे ऐसे ऊपर नीचे। देखिए पकोड़े फूलने लगे हैं एकदम, जो Baking Soda डाला था उसी के कारण पकोड़े फूल गए हैं एकदम। ये देखिए पकोड़े बनकर तैयार हैं। अब इसे हम निकाल देंगे और लेंगे हम एक प्लेट, उसमें डालेंगे टिश्यू पेपर, उसके ऊपर रखेंगे हम पकोड़े, क्योंकि टिश्यू पेपर से सारा जो ऑयल वगैरह है इसका वो निकल जाएगा। और सारे पकोड़े ऐसे ही हम कर लेंगे तैयार। फिर चलते हैं हम कढ़ी के लिए बैटर बनाने के लिए। ये हमने ले लिया है दही और ये ले लिया आधा कप बेसन। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार, उसमें डाल देंगे दही, फिर डाल देंगे उसमें बेसन।
फिर इसमें हम डालेंगे पानी। पानी डाल देंगे 1 cup. अभी हम 1 cup ही डाल रहे हैं, बाद में थोड़ा और डालेंगे क्योंकि इस जग में से बाहर आने लगेगा, इसलिए हमने ज़्यादा नहीं डाला है इसमें पानी। अब इसको कर देंगे बंद और इसको कर देंगे हम ब्लेंड। एकदम अच्छी सी स्मूथ लस्सी बनकर तैयार होगी। और साथ में हमने बेसन भी डाल दिया है, बिल्कुल अच्छे से ये मिक्स हो गया है। देखिए बेसन डालने से। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे ऑयल, 2 बड़े चम्मच ऑयल डाल देंगे। कोई भी Cooking oil आप ले सकते हैं। फिर इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे जीरा 2 छोटे चम्मच। फिर इसमें हम डालेंगे हींग 1 छोटा चम्मच, 2 सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और कढ़ी के पत्ते डाल देंगे। कढ़ी पत्ते डाल देंगे 5 से 6 और इसे अच्छे से थोड़ा सा मिक्स करेंगे, थोड़ा सा अच्छे से ब्राउन होने तक पकाएंगे। जो हम कढ़ी में कढ़ी पत्ते डालेंगे उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ी देर इसे पकाएंगे। फिर इसमें हम डालेंगे राई यानी लाल सरसों डालेंगे इसमें और इसे थोड़ा सा पकाएंगे। फिर इसमें हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट, जिसे कि मैंने लहसुन को कूट लिया है। फिर इसे थोड़ा सा ब्राउन करेंगे लहसुन को, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है लहसुन का भी। और जब इसे हम पकाते हैं तो बहुत ही अच्छी महक भी आती है। इसमें डालेंगे Green Chilli 3 से 4 कटी हुई, 1 बड़ा चम्मच लेंगे हम अदरक, उसमें डालेंगे 1 टमाटर कटा हुआ, फिर डालेंगे प्याज 2 कटे हुए लंबे लंबे हमने प्याज काट लिए हैं। फिर इसे अच्छे से हम कर देंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। हम सिंपल वे से बना रहे हैं, ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे, जो घर पे होते हैं वही डालेंगे। नमक डालेंगे 3 छोटे चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर 2 छोटे चम्मच। फिर इसमें हम डालेंगे आमचूर का पाउडर। आमचूर से बहुत ही अच्छा खट्टा खट्टा सा फ्लेवर आएगा। फिर इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच रेड चिल्ली का पाउडर, 3 चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर। क्योंकि हल्दी हम इसलिए ज़्यादा डाल रहे हैं क्योंकि जो लस्सी होती है वो वाइट होती है, इसलिए हमने जितनी हम सब्जी में हल्दी डालते हैं उसे थोड़ी सी एक्स्ट्रा ही डलती है इसमें, इसलिए हमने डाली है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ी देर लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकाएंगे, क्योंकि अच्छे से जो मसाले हमने डाले हैं हल्दी वगैरह अच्छे से पक जाए। देखिए जो Onion वगैरह है हमारे मसाला है अच्छे से पक गया है, थोड़ा सा देखने में ही पता चल रहा होगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। फिर जो हमने लस्सी वाला बैटर बना के रखा है बेसन डालकर, वो इसमें ऐड कर देंगे। फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें जितना चाहे पानी आप डाल सकते हैं। ज़्यादा पतली खाते हैं तो ज़्यादा पानी डाल लीजिए, अगर गाढ़ी खाते हैं तो अपने हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। अब इसमें मैंने पानी डाल दिया, इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा डालेंगे और पानी उसी जग में डालकर अच्छे से डाल दिया है मैंने पानी इसमें। थोड़ी देर के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। यानी इसमें बीच बीच में चलाते रहना है जब तक ये नहीं पकेगी। ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो गया है, अभी पकने लगी है।
पतली ही सही रहेगी कढ़ी, क्योंकि इसमें पकोड़े डालेंगे हम तो फिर बाद में गाढ़ी हो जाएगी। इसलिए देखिए बॉईल आने लगे हैं, कढ़ी हमारी बनकर तैयार होने वाली है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे चलाते जाइए बार बार, नहीं तो ये जल भी सकती है। देखिए कढ़ी बनकर तैयार है, बिल्कुल अलग सा कलर हो गया। जब कढ़ी बन जाती है तो इसका अलग सा कलर हो जाता है, जो ऊपर झाग झाग सी होती है लस्सी की, वो नहीं होती है इसमें। देखिए बिल्कुल नहीं है। अब कढ़ी बन गई है। अब इसमें हम डाल देंगे पकोड़े, सारे पकोड़े डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए कितने फूले फूले बने हैं पकोड़े, एकदम सॉफ्ट बने हैं। पकोड़े को डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसे आने देंगे थोड़ा सा बॉईल। फिर इसमें आप धनिया भी डाल सकते हैं या फिर आप डाल सकते हैं मेथी, पर कढ़ी में मेथी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, इसलिए मैं डाल रही हूँ इसमें मेथी, कस्तूरी मेथी डाल रही हूँ। आप चाहे तो धनिया भी डाल सकते हैं, किसी किसी को मेथी अच्छी नहीं लगती है तो आप धनिया भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसको हम लगाएंगे ऊपर से तड़का। अब किसी किसी को तड़के वाली कढ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, ऊपर से तड़का लगाते हैं। फिर लेंगे हम एक छोटा सा फ्राई पैन, उसमें डालेंगे घी, डालेंगे घी का तड़का लगाएंगे। एक छोटा चम्मच घी डाल देंगे, उसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्च और फिर डालेंगे रेड चिल्ली का पाउडर। उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। इसमें आप और भी जीरा वगैरह, हींग वगैरह डालना चाहे तो डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से पकाकर इस पर डाल देंगे कढ़ी पे। इससे कढ़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये हमारी कढ़ी बनकर तैयार है। आप भी ये रेसिपी ट्राई कर कर देखिए, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अभी ही कर लीजिए नई नई रेसिपी देखने के लिए। और आप ये कढ़ी राइस के साथ भी खा सकते हैं, चपाती के साथ भी खा सकते हैं। Thanks for watching. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे जी।